हमारे हाँ सभी औरते घर चलाने के लिए काम करती है पर उनका नाम कामकाजी औरत में नहीं बल्कि घर समालने वाली लिस्ट में ही चड़ता है क्योंकि इन कामगों कोई शौक बोल देता है तो कोई टाइम पास पर कभी भी सीरिसली नहीं लिया जाता मेरा नाम सरोज है और मैं एक कामकाजी लड़की हूँ जो रोटी पकाना भी जानती है और कमाना भी शादी भी करना चाती है और बच्चे भी पर अपनी पहचान बना लेने के बाद उस दिन घर पहुँचकर चाय चड़ाई थी कि रामभया की बाइक की आवाज आई सरोज हाँ यह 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 रंगोली तुम ले बनाई है क्या जी वे यह क्यों चाय पिला फिर बताता हूं कैसी हो चाची ठीक हो अपना सुना मस्त हूं बटन लगारी हो नमस्ते बया नमस्ते चाय अन्यवाद मां यह देखो यह क्या है बया देखो तो पहले मुझे लगता है तुम्हें यह काम सीखना चाहिए दिखा अब यह सब काम भी लड़कियों से कराओगे अरे मुझे भी आज ही पता चला कि यह काम लड़कियों कही है देखो देखिए और सिर्फ तुम्हीं क्यों मैं तो कहता हूं चार पांच लड़कियों की टीम बनाते हैं क्या बोलती है राम भेया हमारे गाउं से आयों लोगों में सबसे सफल कॉंट्राक्टर है उनका विश्वास देखकर मैंने हां कर दी मुझे लगा था टीम तो मैं यू तेयार कर लूगी जाने दीजिए ना अंकल पर नहीं बहुत पापड बेलने पड़े लोगों को ये समझाने के लिए कि ये एक बहतर कल की शुरुआत है अगले कुछ दिन चौका देने वाले थे हमें एक ट्रेनिंग सेंटर ले जाया गया जितने अजरत से हामुज जगे को देख रहे थे उतने ही अजरत से वहां का स्टाफ हमें देख रहा था किसी को नहीं पता था कि इन लड़कियों से ये काम होगा की नहीं पर सब को पता जरूर लगा ना था एप्लिकेशन का इस्तमाल करना पड़ेगा एप्लिकेशन खेर ट्रेनिंग शुरू हुई और देखते ही देखते हमारा हाथ साफ होने लगा सर ऐसे बीच में तो हो जाएगा लेकिन घरों में जिसे साइट में उनों में कैसे करेंगे बहुत आसान उटसा बढ़ता ही गया और मुश्किल से मुश्किल डिजाइन्स भी आसान लगने लगे पर सबसे बड़ी परीक्षय अभी बाकी थी और वो थी एक्चुल साइट निप्टाना कोई डमी वॉल नहीं उस दिन हम सब बहुत नर्वस थे पर क्लाइन्स का विश्वास देखकर हमारा सारा डर गायब हो गया और कुछी घंटों में हमने साइट पूरी कर दी जैसे जैसे हमारा नाम होने लगा, काम का तो जैसे तादा ही लग गया राम भाया को कई बार मना करना पड़ता था लाइफ में पहली बार ऐसा होने लगा कि अपने काम का वक्त मैं तै करने लगी वरना ब्यूटिशन के काम में तो हमेशा क्लाइन की मर्जी चलती थी अब दिन में सिर्फ तीन चार गंटे और और बस तो ब्यूटिशन का काम अब बिल्कुल नहीं करते हो क्या नहीं करती हो ना लेकिन सिर्फ उनके लिए जिनको सबसे ज़्यादा ज़रुद है बाबा अरे सरोज अब मुझ धोलें पांच मिनिट और बाबा अभी तक सूखा नहीं है अच्छा कि अच्छा नहीं हो जाता यार बोले तु तारी पंक होंगे यार प्यारे होजा तैयार मरो डारी उड़ना है तुझे कर ले अब तैयारी पंक लगा और भर ले आज उडारी नाम की अपने मोहर बना ले कल जग में होगा तेरा नाम नाम से कामर प्यारे देख देख दिन चार उड़ना है तुझे कर ले अब तैयारी गलिपक्ट मैं और झाल भाल झाल